हाई नमस्कार सस्रियकार प्रणाम आदाब सबको बहुत बहुत आप सबका फिर से स्वागत है हमारे चैनल पर जहां हम बताते हैं आपको बहुत सारी ऐसी टिप्स जो आपकी लाइफ को हिल्दी बना देता है और ऐसी छोटी छोटी बातों के हम बहुत बड़े-बड़े रा आफ्ट रह सकती है तो आज हम बताएंगे कि नहाते वक्त आपको ऐसा क्या करना चाहिए जिससे आपके स्किन रहे हेल्दी तो देखिए ये बताने से पहले और ये जानने से पहले आपको वीडियो पूरी देखने पड़ेगी और साथ ही अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं लेकिन बतादू कि साबुन आपके स्किन को रूखा बनाने का काम करता है साबुन से चेहरा धोने से चेहरे की कोमल तवचा को नुकसान पहुचता है इसलिए हमेशा नहाते समय चेहरे पर फेस वाश का ही यूज़ करें आपको एक बात और बताती हो कि नहाते समय हथते में एक बार scrubbing करने की आदर डालिए अपने चहरी को हलके हाथों से scrub कीजिए आप अपने बोड़ी को भी हफ्ते में दू बार scrub कर सकते हैं लेकिन खयाल रखे हलके हाथों से ही scrubbing करें वर्ण आपके skin पर rashes हो सकते हैं और skin chill सकती है फिर आप सोचेंगे कि ये scrub की वज़ा से हुआ लेकिन नहीं ये आपके hard हाथों की वज़ा से हुआ तो इसलिए अराम अराम से कीजिए और अपने skin को soft and healthy बनाईए साथ ही नहाने के बाद सूखे और साफ तॉले का ही यूज़ करें और अपने skin को बना सकते हैं healthy और glowing तो कैसे लगी वीडियो बताने के लिए like कीजिए, comment कीजिए अगर अभी तक वीडियो शेयर नहीं की तो जल्दिस अपने दोस्तों साथ शेयर कीजिए चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलेगा सब्सक्राइब के लिए ख्याद रखिए, सटाब हो बाए, टेक चैनल